नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप डीएलएड प्रथम सेमेस्टर के वर्ष 2020 में पूछे गए गणित प्रश्न पत्र का कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। अगर आप अभी तक जितने भी वर्षों में डीएलएड प्रथम सेमेस्टर के पेपर हुए हैं उन सबका subject wise complete paper solution detail में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, टोटल 18 प्रश्नों में से 5 प्रश्न बहुविकल्पीय के आते हैं। पहला प्रश्न आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, संख्या 7534 में 5 का स्थानीय मान क्या होगा। तो किसी भी दी गई संख्या में जिसका भी स्थानीय मान पूछा जाता है तो सिंपली आपको करना क्या होता है कि जिस संख्या की बात की जा रही है उस संख्या को एज it is उतार लीजिए और उसके बाद जितने भी अंक हैं उतने जीरो आप लगा दीजिए, आपका उत्तर प्राप्त हो जाएगा। वैसे तो नियमतः ये होता है कि देखिए ये इकाई के स्थान पर है, ये दहाई के स्थान पर है, ये सैकड़े के स्थान पर है, तो जिस भी अंक का स्थानीय मान पूछेगा, जैसे पाँच का पूछा जा रहा है तो पाँच लिख लीजिए और चूंकि ये सैकड़े के स्थान पर है तो सौ से आप गुणा कर दीजिए तो भी आपका मान कितना आ जाएगा, पाँच सौ आ जाएगा। और अगर आपको इतना नहीं करना है तो सिंपली जिसका पूछा जा रहा है वो संख्या उतारिए एज it is और उसके आगे जितने अंक हैं उतने जीरो लगा दीजिए, आपका उत्तर प्राप्त हो जाएगा पाँच सौ। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, दो बिंदुओं से होकर जाने वाली वृत्तों की संख्या क्या होगी। मान लीजिए एक पॉइंट यहां पर है, एक पॉइंट यहां पर है, तो इससे जाने वाली टोटल कितने वृत्त हो सकते हैं। तो देखिए अगर मैं एक ऐसे वृत्त बना दूं तो भी ये वृत्त है, उसके बाद से एक बड़ा सा इस प्रकार से वृत्त बना दूं तो भी ये दो बिंदुओं से होकर के जाएगा। इसके बाद से इधर से भी मैं एक वृत्त बना सकता हूं। इसी प्रकार से अनंत वृत्त बन सकते हैं दो बिंदुओं से होकर के जाने वाले, ठीक है, दो बिंदुओं से होकर के जाने वाले अनंत वृत्त बनाए जा सकते हैं। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर चार में बात की गई है असंख्य, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, यहां पर देखिए इसको हल करके इसका मान हमें बताना है, ठीक है। तो देखिए किस प्रकार से इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर ये मिश्रित भिन्न है तो सबसे पहले इसको साधारण में भिन्न में कन्वर्ट करना होगा। तो देखिए तीन दूनी छः, छः प्लस एक सात बटे दो हो जाएगा, सात बटे दो, और ये प्लस है तो मैं एज it is plus लिख देता हूँ, और फिर ब्रैकेट है, फिर माइनस सात पचे पैंतीस और चार उनतालीस हो जाएगा, कितना उनतालीस और बटे पाँच हो जाएगा। अब देखिए ये ब्रैकेट हटाएंगे तो प्लस और माइनस का गुणा होगा तो माइनस केवल बचेगा, ठीक है, और यहाँ पर एलसीएम कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर दस में दो से भाग देंगे तो पाँच बार में जाएगा और पाँच गुणे सात यानी कि पैंतीस हो जाएगा, और माइनस ये कितना हो जाएगा, उनतालीस दूनी अठहत्तर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दस में पाँच से भाग देंगे तो दो बार में जाएगा और उनतालीस गुणे दो यानी अठहत्तर हो जाएगा, ठीक है। अठहत्तर में से पैंतीस घटाएंगे तो देखिए कितना आ रहा है, आठ में से पाँच जाएगा तो तीन बचेगा और यहाँ पर सात में से तीन जाएगा तो चार बचेगा, फोर्टी थ्री अपॉन टेन आएगा, ये माइनस में आएगा, ठीक है। अब हमें देखना है कि कौन सा विकल्प सही होगा। वैसे ये अभी और आप इसको और सरलीकरण कर सकते हैं। दस से जब भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा, दस चौके चालीस और तीन शेष बच जाएगा और बटे दस, माइनस का चार सही तीन बटे दस हमारा उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर टू में बात की गई है माइनस का चार सही तीन बटे दस, इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया था, प्रथम क्रमागत तीन अभाज्य संख्याओं का मौसा क्या होगा। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा कट गया है, मैं यहाँ पर आपको पूरा प्रश्न बता देता हूँ। प्रश्न ये है कि प्रथम तीन अभाज्य संख्याओं का मौसा हमसे पूछा जा रहा है। प्रथम तीन अभाज्य संख्या का मौसा। अभाज्य संख्या क्या होती है? जो संख्या केवल स्वयं से विभाजित होती है उसे हम लोग अभाज्य संख्या कहते हैं। तो प्रथम तीन, प्रथम क्रमागत तीन की बात की गई है। तो पहला अभाज्य संख्या दो होता है, दूसरा अभाज्य संख्या तीन होता है और तीसरा अभाज्य संख्या पांच होता है। क्योंकि चूंकि क्रमागत बोला गया यानी लगातार जो तीन अभाज्य संख्या मिलेंगी उसकी बात की जा रही है, ठीक है। तो देखिए इनका मौसा बताना है। मौसा क्या होता है? गुणनखंड में जो कॉमन होगा वही उसका मौसा होता है। तो इस, इसका गुणनखंड हम लोग क्या लिख सकते हैं? दो गुणे एक लिख सकते हैं, तीन का तीन गुणे एक लिख सकते हैं और पाँच का पाँच गुणे एक लिख सकते हैं। अब कौन सा एक ऐसा गुणनखंड है जो कि तीनों में कॉमन है? तो केवल एक ही तो दिख रहा है, एक ही दिख रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर चार एक इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, x का x प्रतिशत अगर चौंसठ के बराबर है तो x का मान क्या होगा, ठीक है। चलिए का का मतलब क्या होता है? गुणा होता है। अब इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? X का x प्रतिशत, का का मतलब गुणा, यानी x गुणे x का कितना प्रतिशत? X प्रतिशत। तो x बटे कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा, बराबर कितना दिया गया? चौंसठ दिया गया, ठीक है, यहां तक क्लियर। अब देखिए x का x में गुणा करेंगे तो x square हो जाएगा, बराबर ये चौंसठ पहले से है और ये सौ इधर तिर्यक गुणा होकर के कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा। अब दोनों पक्षों का जब मैं वर्गमूल लेता हूं तो इधर क्या बचेगा? इधर x बचेगा, बराबर जब चौंसठ का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा? आठ हो जाएगा, और जब सौ का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा? दस हो जाएगा, यानी कि आठ गुणे दस अस्सी आएगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर एक में बात की गई है अस्सी, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक आयत की लंबाई 6 सेंटीमीटर और उसकी चौड़ाई 2.5 सेंटीमीटर है, आयत का क्षेत्रफल क्या होगा? आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। लंबाई हमें कितना दिया गया? 6 सेंटीमीटर, और चौड़ाई इसकी कितनी दी गई है? वो दिया गया 2.5 सेंटीमीटर। तो इसका क्षेत्रफल यानी एरिया हमसे पूछा जा रहा है, यानी एल इंटू बी कर देंगे। लंबाई का मान छः और चौड़ाई का मान दो दशमलव पाँच दिया गया है, तो इसका जब गुणा करेंगे पच्चीस छक डेढ़ सौ होता है, ठीक है, डेढ़ सौ और एक अंक पर दशमलव है तो यहाँ पर, और चूंकि इसका इकाई क्या है? सेंटीमीटर है, तो इसका क्षेत्रफल का इकाई क्या हो जाएगा? सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी हमारा उत्तर कितना आ जाएगा? दिए गए आयत का क्षेत्रफल 15 सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। दिया गया है टू एक्स माइनस पाँच का होल स्क्वायर का मान क्या होगा। तो इस प्रश्न को आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, या तो आप ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा सकते हैं, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसका फॉर्मूला आप लोग जानते हैं A square plus B square minus का टू ए बी, या तो इस तरीके से आप कर सकते हैं डायरेक्टली फॉर्मूला लगा करके, या फिर इसको आप ए माइनस बी और दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी इस प्रकार से लिख करके और दोनों ब्रैकेट का गुणा करके भी कर सकते हैं, ठीक है। ये एक नंबर का प्रश्न है, तो बेहतर यह है कि इतना गुणा करने से अच्छा डायरेक्टली आप फार्मूला का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए डायरेक्टली मैं फार्मूला का प्रयोग कर रहा हूं, यानी ए की जगह पर हम लोग क्या लिखेंगे? टू एक्स, और बी की जगह पर क्या लिखेंगे? फाइव लिखेंगे। तो पहले क्या हो जाएगा? ए स्क्वायर यानी कि टू एक्स का होल स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यानी कि पाँच का whole square minus two A B यानी टू और ए की जगह क्या लिखेंगे, टू एक्स लिखेंगे और बी की जगह क्या लिखेंगे, फाइव लिखेंगे, ठीक है। तो अब देखिए ये हो जाएगा आपका चार एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस और माइनस का देखिए दो दूनी चार, चार पचे बीस, माइनस का हो जाएगा बीस एक्स, ये इसका मान हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मान हमें ज्ञात करने के लिए बोला गया था, तो यही इसका उत्तर हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है पटरी और प्रकार की सहायता से नब्बे अंश का कोण बनाइए। तो इस प्रकार के प्रश्न में चूंकि ये अति लघुत्तरीय प्रश्न है जिसमें आपको सिर्फ एक नंबर के तौर पर इस प्रश्न को देखना है, तो आपको इसकी रचना नहीं लिखनी है, सिर्फ बना करके आपको दिखा देना है। तो देखिए सबसे पहले पटरी की सहायता से एक सीधी लाइन हम लोग खींचते हैं, ठीक है। पटरी की सहायता से एक सीधी लाइन खींचे, उसके बाद प्रकार का नोक यहां पर आपको रखना है और किसी भी चाप से इस प्रकार से एक चाप आपको लगा देना है, ठीक है। अब जो प्रकार का नोक रखते हुए आपने यहां से लगाया था, प्रकार के नोक को आपको डिस्टर्ब नहीं करना है, उसी लेंथ को कंसीडर करते हुए, उसी लेंथ को मेंटेन करते हुए आपको अब प्रकार का नोक यहां पर रखना है और उसी चाप से एक बार आप चाप कटाएंगे, काटेंगे तो ये साठ अंश का कोण बन जाता है। और फिर अब प्रकार के नोक को यहाँ पर रखेंगे और फिर से एक बार चाप लगाएंगे तो ये देखिए ये पहले वाला साठ था और दूसरा वाला साठ, टोटल मिलाकर के कितना हो गया एक सौ बीस अंश। हमें कितने का बनाना है, सिर्फ नब्बे अंश का बनाना है। तो यहाँ तक तो हमारा साठ अंश हो गया है और यहाँ से लेकर के यहाँ के बीच में साठ अंश और है, तो साठ ये, और अगर इसका आधा हम लोग कर दें तो साठ ये वाला और इसमें से आधा तीस निकल जाएगा, नब्बे अंश का बन जाएगा, ठीक है। इसी को ध्यान में रख करके हम लोग करेंगे। तो दिए गए किसी भी चाप को, दिए गए किसी भी चाप को आधा करने के लिए आप क्या करते हैं, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले प्रकार के नोक को यहाँ पर रखेंगे और एक चाप इस प्रकार से लगाएंगे और अब उसी चाप से यहाँ पर प्रकार का नोक रखेंगे और यहाँ पर इस प्रकार से चाप लगाएंगे। यहाँ पर जो पॉइंट मिला और ये वाली जो पॉइंट है, इन दोनों को मिलाते हुए एक सीधी रेखा खींचेंगे। अब ये वाला जो हमारा कोण बनेगा ये टोटल नब्बे अंश का बनेगा। कैसे, यहाँ तक साठ अंश पहले था और ये टोटल साठ था, इसका आधा ये हो गया यानी तीस अंश ये हो गया, तो साठ और तीस मिलाकर के टोटल नब्बे अंश का इस प्रकार से आपको कोण बना देना है। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है ए माइनस बी में क्या जोड़ दें कि योगफल हमारा टू ए प्लस बी हो जाए। अगर मैं आपसे बोलूं कि आठ में क्या जोड़ दिया जाए कि हमारा योगफल अट्ठारह हो जाए, अगर मैं आपसे बोलूं कि आठ में मैं क्या जोड़ दूं कि योगफल अट्ठारह हो जाए, तो आप कहेंगे कि सीधे अट्ठारह में से आठ को घटा दीजिए, हमें पता चल जाएगा क्या जोड़ना होगा, दस ही तो जोड़ना है। तो यही तो यही बोला जा रहा है कि ए माइनस बी में क्या जोड़ा जाए कि हमें ये मिल जाए, तो सिंपली इसमें से इसको घटा दीजिए, सिंपली इसमें से इस वाले को घटा दीजिए, जो भी आएगा वही हमें जोड़ना होगा। तो देखिए यहां पर मैं घटा रहा हूं टू ए प्लस बी में से हमें क्या घटाना है, हमें घटाना है ए माइनस बी, ठीक है। अब देखिए घटाने के लिए जब मैं माइनस का अंदर गुणा करूंगा तो क्या हो जाएगा, यहां पर देखिए ब्रैकेट हटाते हैं तो क्या होगा, देखिए ये था टू ए प्लस बी और यहाँ पर बचेगा माइनस ए और ये प्लस बी हो जाएगा, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब देखिए टू ए में से ए घटेगा तो ए बचेगा और बी प्लस बी मिलकर के टू बी हो जाएगा, यानी कि ए प्लस बी इसमें से इतना जोड़ देंगे तो हमें ये मिल जाएगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। चलिए एक बार मैं जोड़ करके आपको दिखा देता हूँ ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए। क्या था, ए माइनस बी और इसमें हमें क्या जोड़ देना है, ये वाला जो हमें मिला है ए प्लस टू बी। मैं यहाँ तक आपका उत्तर कंप्लीट हो चुका है, मैं सिर्फ आपको कंफर्म करने के लिए ये दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए ए और ए मिलकर के टू ए हो जाएगा और यहाँ पर टू बी है और माइनस का बी है, तो यहाँ पर क्या बचेगा, प्लस का केवल बी बचेगा, टू ए प्लस बी। देखिए यही तो दिया गया था, यानी कि हमसे ये पूछा गया था कि इसमें क्या जोड़ दे कि हमें ये मिल जाएगा, तो इसमें ये जोड़ना होगा, ए प्लस टू बी हमारा सही जवाब हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दिया गया है चार अंकों की सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या और सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या का अंतर क्या होगा। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, चार बार आपको नौ लिखना होगा, ठीक है। और चार अंकों की सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या होगी, तो एक के आगे आप तीन जीरो लिख दीजिए। इसमें से हमें घटाना है, अंतर करने के लिए बोला गया था। नौ में से जीरो घटाएंगे तो नौ बचेगा, नौ में से जीरो जी नौ बचेगा, नौ में से जीरो नौ बचेगा और नौ में से एक घटाएंगे तो आठ बचेगा, यानी आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। दोनों का अंतर क्या हो जाएगा, आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। यही हमारा सटीक जवाब हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दिया गया है पाँच, दस और पंद्रह का लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। तो दो विधि से आप कर सकते हैं, या तो गुणनखंड विधि से या तो भाग विधि से। यहाँ पर मैं आपको भाग विधि से करके दिखाने की कोशिश करूंगा। पाँच, दस और पंद्रह का क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। तो देखिए इसको सबसे पहले मैं दो से भाग देता हूं तो ये कितनी बार में जाएगा, पाँच और ये पाँच हो जाएगा और ये पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको मैं तीन से भाग देता हूं तो ये पाँच एज it is उतार देंगे और तीन से भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा, आ, तीन पचे पंद्रह होता है, तो ये पाँच बार में जाएगा। अब पाँच से जब भाग देंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक एक एक, तो हमारा एलसीएम क्या हो जाएगा, इन्हीं तीनों का गुणा करना है, तो दो तिहाई छः, छः पचे तीस, इसका एलसीएम क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर। दोस्तों यहाँ से आपके लघु उत्तरीय प्रश्न शुरू हो रहे हैं जो कि दो नंबर के प्रश्न होते हैं। बारहवां प्रश्न पूछा गया था, एक वस्तु बीस रुपए में बेचने पर पाँच रुपए की हानि होती है तो प्रतिशत हानि ज्ञात करना है, ठीक है। देखिए बीस रुपए में बेचा गया है, यानी कि ये क्या है, सेलिंग प्राइस है। सेलिंग प्राइस का मान कितना दिया गया है, बीस रुपया दिया गया है। पाँच रुपए की हानि होती है, यानी कि लॉस हमें दिया गया है, कितना दिया गया है, पाँच रुपए की, ठीक है। तो हमें सबसे पहले कॉस्ट प्राइस निकालना होगा, क्योंकि लाभ प्रतिशत या फिर ला हानि प्रतिशत आप किस पर निकालते हैं, क्रय मूल्य पर निकालते हैं, यानी कि कॉस्ट प्राइस पर निकालते हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हानि बराबर क्या होता है, हानि बराबर cost price minus selling price, यानी क्रय माइनस विक्रय कर देंगे तो हमें लॉस पता चल जाएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। लॉस की वैल्यू हमें पाँच रुपये दी गई है और कॉस्ट प्राइस हमें निकालना है और सेलिंग प्राइस का मान कितना दिया गया, बीस दिया गया, तो बीस इधर माइनस में, इधर जाकर के प्लस में हो जाएगा, पाँच प्लस बीस यानी कि पच्चीस, तो कॉस्ट प्राइस की वैल्यू कितनी आ गई, सीपी का वैल्यू हमें पच्चीस मिल गया। अब हमें हानि निकालना है, हानि प्रतिशत कितना था, तो हानि प्रतिशत आप कैसे निकालते हैं, ध्यान से देखिएगा। हमें कॉस्ट प्राइस कितना मिला है, 25 मिला है, और सेलिंग प्राइस 20 मिला है, और हानि कितने का हो रहा है, 5 का हो रहा है, ठीक है। तो हानि प्रतिशत निकालने के लिए ऊपर लिखते हैं हानि बटे नीचे लिखते हैं कॉस्ट प्राइस, यानी जिसका मान 25 था, और गुणे प्रतिशत में कर देते हैं। पाँच हा पच्चीस, पाँच बार में जाएगा और पाँच से इसको काटेंगे तो बीस बार में जाएगा, यानी बीस प्रतिशत की उसको हानि हुई, ठीक है। उत्तर क्या हो जाएगा, बीस प्रतिशत। अगला प्रश्न पूछा गया था, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें यदि 15, 20, 36 और 48 से अलग अलग भाग दें तो प्रत्येक स्थिति में 8 शेष बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है कि कोई एक ऐसी संख्या बताना है छोटी से छोटी जिसमें 15 से 20 से 36 से और 48 से जब भाग देंगे तो प्रत्येक स्थिति में 8 शेष बचेगा। इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले दिए गए संख्याओं का एलसीएम निकाल लेते हैं। सबसे पहले दिए गए संख्याओं का एलसीएम निकाल लेंगे, ठीक है। एलसीएम जब आप निकाल लेंगे तो जो भी एलसीएम आएगा उसमें जो शेष बच रहा है उसको आप जोड़ दीजिएगा, आपका उत्तर मिल जाएगा। जैसे कि देखिए पंद्रह, बीस, छत्तीस और अड़तालीस का जब एलसीएम निकालेंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ पंद्रह, बीस, उसके बाद से छत्तीस और अड़तालीस, ठीक है। तो देखिए चार से मैं पहले डिवाइड कर रहा हूँ तो ये पंद्रह एज it is उतरेगा, ये पाँच बार में जाएगा, ये नौ बार में जाएगा और ये बारह बार में जाएगा, ठीक है। फिर फिर से मैं इसको चार बार में ले जा रहा हूँ तो देखिए ये पंद्रह हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा और ये तीन हो जाएगा, ठीक है। अब मैं तीन से ले जा रहा हूँ तो देखिए तीन पच्चे पंद्रह, ये पाँच एज it is उतरेगा, तीन हो जाएगा और ये एक हो जाएगा। फिर से तीन से ले जा रहा हूँ तो ये पाँच, ये पाँच, ये एक, ये एक। अब पाँच से जब डिवाइड करेंगे तो एक, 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 ठीक है। यानी कि देखिए चार चौक के सोलह, सोलह, सोलह बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस गुणे पंद्रह, अड़तालीस गुणे पंद्रह कर दीजिए। देखिए अड़तालीस गुणे पंद्रह, पंद्रह अट्ठे कितना होता है, एक सौ बीस का जीरो हाथ में बारह, पंद्रह चौके साठ और बारह बहत्तर हो जाएगा। सात सौ बीस हमारा इसका एलसीएम आ जाएगा। सात सौ बीस इसका एलसीएम आ गया और उस एलसीएम में आपको आठ जो कि शेषफल बच रहा है प्रत्येक स्थिति में उसको जोड़ देना है। तो सात सौ बीस प्लस आठ यानी कि सात सौ अट्ठाईस हमारा उत्तर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सात सौ अट्ठाईस। अब इसको क्रॉस वेरीफाई कर लीजिए। देखिए सात सौ अट्ठाईस से मैं जब पंद्रह से भाग देता हूँ तो देखिए कितनी बार में जाएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर होता है, ज़्यादा हो जा रहा है, यानी कि पंद्रह चौके साठ, चार बार में जाएगा साठ, ये बारह बचेगा और यहाँ से हम आठ उतारेंगे तो पंद्रह आठे एक सौ बीस होता है। देखिए आठ शेषफल बचा। किसी भी परिस्थिति में आप चारों संख्याओं से भाग देंगे तो हमारा शेषफल आठ ही बचेगा जब आप सात सौ अट्ठाईस में भाग देंगे तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, सात सौ अट्ठाईस, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, एक रेलगाड़ी जिसकी लंबाई 30 मीटर है 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 12 सेकंड में पार कर लेती है, तो रेलगाड़ी की चाल हमें ज्ञात करनी है किसमें, किलोमीटर प्रति घंटा में। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो मात्रक दिया गया है वो मीटर में दिया गया है और समय का मात्रक सेकंड में दिया गया है और प्रश्न हमसे किसमें पूछा जा रहा है, किलोमीटर प्रति घंटा में, ठीक है। तो इसको कंसीडर करिएगा। देखिए मान लीजिए कि ये एक ट्रेन है, मान लीजिए कि ये एक ट्रेन है, तो इसकी लंबाई हमें दी गई है 30 मीटर और मान लीजिए कि ये एक प्लेटफॉर्म है जिसकी लंबाई 120 मीटर है। पूरा ये ट्रेन इस प्लेटफॉर्म को कब पार करेगी? कब पार करेगी? जब यहाँ से ये ट्रेन पूरा चलते हुए इसका जो अंतिम छोर होगा यहाँ से जब पूरा निकल जाएगी तभी तो पार करेगी। तो 120 मीटर तो इसकी खुद की लंबाई है और इसका लंबाई कितना है? 30 मीटर है। तो यानी टोटल डिस्टेंस क्या हो जाएगा? टोटल डिस्टेंस आपस में जुड़ जाएगा। टोटल डिस्टेंस क्या हो जाएगा? कुल दूरी जो होगा वो आपस में जुड़ जाएगा, 20 प्लस 30 यानी कि 150 मीटर हो जाएगा। और समय कितना दिया गया है? टी का मान दिया गया है आपका 12 सेकेंड, ठीक है। तो आपको क्या निकालना है? चाल निकालना है। चाल बराबर आपने क्या पढ़ा है? दूरी बटा समय। तो 150 मीटर और समय कितना दिया गया? 12 सेकेंड। अब हमें क्या करना था, इसको इसको किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना है। तो ऊपर देखिए ये मीटर में, तो एक किलोमीटर में 1000 मीटर होता है, तो 1000 से ऊपर भाग दे देंगे और नीचे ये 12 सेकंड में, इसको घंटा में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, 60 से भाग देंगे तो मिनट में बदलेगा, फिर 60 से भाग देंगे तो ये घंटा में बदल जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे। ऊपर था हमारा 150 बटे नीचे था 1000 और उसके बाद से यहाँ पर था 12 और इसके नीचे था 60 गुणे 60। अब इसको देखिए, इसको ऊपर वाले में गुणा कर देते हैं और इसको इस वाले में गुणा कर देते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ 150 गुणे 60 गुणे 60 बटे नीचे क्या हो जाएगा आपका 12 गुणे ये हो जाएगा 1000। यहाँ तक क्लियर। देखिए इससे काटेंगे तो बारह पच्चीस साठ, ठीक है, और उसके बाद से एक जीरो से एक जीरो ये कट गया, पाँच से इसको काटेंगे तो बीस बार में जाएगा, इसके बाद से एक जीरो से एक जीरो ये कट गया और दो से इसको काटेंगे तो तीन बार में जाएगा, और अब क्या बचा पंद्रह गुणे तीन यानी कि पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा इस ट्रेन की चाल हो जाएगी, पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, यहाँ पर देखिए इसको सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर जो ऊपर ये बार होता है इसको पहले सॉल्व करते हैं, उसके बाद से छोटे कोष्ठक को, उसके बाद से मझेले कोष्ठक को, और उसके बाद से बड़े कोष्ठक को, और उसके बाद से इसी प्रकार से सॉल्व करते चले जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो, देखिए दो में से एक घटेगा तो एक बचेगा, क्या बचेगा, एक बचेगा, यानी यहाँ तक हमने कर दिया एक बच गया, और यहाँ पर पहले से माइनस है, अब छोटे वाले ब्रैकेट को यहाँ से सॉल्व करेंगे तो चार माइनस एक यानी कि तीन बचेगा, यानी कि यहाँ तक की वैल्यू तीन आ गई। अब देखिए मझोले कोष्ठक यहाँ से यहाँ तक है तो इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच और ये प्लस तीन टोटल मिलाकर के आठ हो जाएगा, यहाँ तक हमने कर लिया आठ हो गया, ठीक है। अब देखिए बड़े कोष्ठक को यहाँ से लेकर के यहाँ तक सॉल्व करेंगे तो छः माइनस आठ करेंगे तो माइनस का दो बचेगा, माइनस का दो, यहाँ तक हमारा माइनस का दो बच गया। देखिए यहाँ तक हमने पूरा सॉल्व कर लिया, इसका मान कितना आ जाएगा, माइनस दो आ जाएगा, माइनस दो। अब देखिए पंद्रह पहले से है और फिर यहाँ पर ये माइनस है और हमारा पहले से माइनस दो बचा हुआ है, तो जब माइनस का माइनस में गुणा होगा तो प्लस हो जाएगा, यानी पंद्रह प्लस दो यानी इसका मान कितना आ जाएगा, सत्रह हमारा उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था पार्श्व चित्र में त्रिभुज का परिमाप ज्ञात कीजिए। यहाँ पर ए की वैल्यू तीन दी गई है और बी की वैल्यू दो दी गई है।
तो यहाँ पर पार्श्व चित्र में देखिए ये एक त्रिभुज दिया गया है। त्रिभुज का परिमाप या फिर किसी भी बहुभुज का जो परिमाप होता है वो उसके सभी भुजाओं का योग होता है। देखिए पहली भुजा का मान इतना दिया गया, दूसरी का मान इतना दिया गया और तीसरी का मान इतना दिया गया। परिमाप क्या होगा, तीनों को सिंपली आपको जोड़ देना है, ठीक है। तीनों को जोड़ दीजिए और जो भी आएगा उस व्यंजक में ए का मान तीन और बी का मान दो रख दीजिएगा, ठीक है। चलिए इसको जोड़ते हैं। टू ए माइनस बी दिया गया है, टू ए माइनस बी, इसके बाद से ये कितना है, ए प्लस बी दिया गया है, ए प्लस बी। उसके बाद से ये कितना है, three A minus B, three A minus B, ठीक है। देखिए ये माइनस बी और ये प्लस बी कट जाएगा। उसके बाद से देखिए यहाँ पर two A plus A, three A हो गया, प्लस थ्री ए यानी सिक्स ए हो गया, सिक्स ए और यहाँ पर देखिए आ, उसके बाद से क्या बचेगा, माइनस का बी बचेगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब ए की वैल्यू हमें तीन रखनी है और बी की वैल्यू दो रखनी है। जब छः में छः ए में ए का तीन रखेंगे तो छः त्रिक अट्ठारह हो जाएगा और बी का दो रखना है तो इसका मान अट्ठारह माइनस दो यानी कि सोलह हमारा उत्तर आ जाएगा। इस त्रिभुज का परिमाप क्या हो जाएगा, सोलह, इसका सोलह सेंटीमीटर इसका परिमाप हो जाएगा सोलह सेंटीमीटर, ठीक है। दोस्तों आपको मात्रक का विशेष तौर पर ध्यान देना है। मात्रक अगर आप नहीं लिखेंगे तो आपका एक नंबर कट जाएगा दो नंबर वाले प्रश्न में से, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अगला प्रश्न पूछा गया है, एक कमरा 15 मीटर 17 सेंटीमीटर लंबा तथा 9 मीटर 2 सेंटीमीटर चौड़ा है। इसकी छत के निचले भाग में कम से कम कितनी वर्गाकार टाइलें लगेंगी। मान लीजिए कमरा कुछ इस प्रकार से है और इसके छत के नीचे यानी कि फर्श पर हमसे बोला जा रहा है कि इस प्रकार से वर्गाकार कितनी टाइलें लगेंगी, ये हमसे पूछा जा रहा है। दोस्तों जो वर्गाकार टाइल लगनी है उन वर्गाकार टाइल की भुजा की जो लंबाई होगी वह इन दोनों यानी कि लंबाई और चौड़ाई के मौसा के बराबर होगी। क्यों? क्योंकि वर्गाकार टाइल आप ऐसे समझिए, मान लीजिए कि ये आयताकार फर्श है तो वर्गाकार जब भी टाइल लगेगा यानी कि ये टाइल को आपको काटना नहीं है, बिल्कुल वर्गाकार लगना है, यानी कि ये चौड़ाई को भी पूरी तरीके से विभाजित करेगा और लंबाई को भी पूरी तरीके से विभाजित करेगा। तो कोई एक आ, संख्या जो कि लंबाई और चौड़ाई दोनों को विभाजित करे और कम से कम टाइल लगाना है आपको, कम से कम टाइल लगाना है, तो इस कंडीशन में आपको क्या निकालना होता है, मौसा निकालना होता है। यानी कि लंबाई और चौड़ाई का जो मौसा होगा वो एक टाइल की लंबाई के बराबर होगा, और चूंकि टाइल कैसी है, वर्गाकार है, तो वहीं उसकी लंबाई भी होगी और वहीं उसकी चौड़ाई होगी। तो सबसे पहले हमें इन दोनों वैल्यू का मौसा निकालना होगा। यहां पर ध्यान दीजिएगा, यहां पर 15 मीटर और 17 सेंटीमीटर दिया गया। एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होता है तो 15 मीटर में 1500 सेंटीमीटर प्लस 17 यानी 1517 इसकी लंबाई हो गई। लंबाई कितनी हो जाएगी, 1517 सेंटीमीटर, ठीक है, ये इसकी लंबाई हो गई। चौड़ाई की अगर बात करें तो चौड़ाई कितना हो जाएगा, 9 मीटर और 2 सेंटीमीटर, 9 गुणे 100 करेंगे तो 900 और प्लस 2 यानी कि 902 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई हो गई, ठीक है। देखिए भाग विधि से मैं मासा निकालता हूं तो सबसे पहले क्या करेंगे, 902 से मैं भाग दूंगा किसमें, 1517 में। तो देखिए कितनी बार में जाएगा, एक बार में जाएगा, ये हो जाएगा 902। जब इसको माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 615। 615 का फिर से आपको इसमें भाग देना होता है, यानी कि 902 में भाग देंगे तो कितनी बार में जाएगा, देखिए एक बार में जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा 615 और शेषफल आपका कितना बचेगा, शेषफल आपका बचेगा दो सौ सत्तासी। अब इससे फिर इसमें भाग देना होता है, यानी 615 में भाग देंगे तो ये कितनी बार में जाएगा, ये दो बार में जाएगा। दो बार में भाग जाएगा तो कितनी बार कैसे हो जाएगा, देखिए दो सत्ते चौदह के चार हाथ में एक, दो अट्ठे सोलह एक सत्रह के साथ हाथ में एक और दो दूनी चार और एक पाँच। देखिए इसमें से घटाएंगे तो इकतालीस शेष बचेगा। अब इस इकतालीस को इसमें भाग देंगे दो सौ सत्तासी, दो सौ सत्तासी तो ये सात बार में जाएगा। देखिए ये सात हो जाएगा और ये चार सत्ते अट्ठाईस हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस, तो ये पूरी तरीके से कट जाएगा। यानी कि इसका मौसा क्या हो जाएगा, ये अंतिम वाला जो मिलता है इकतालीस, इसका मौसा हो जाएगा। ठीक है, ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो इकतालीस हमें मिला वो उस वर्गाकार टाइल की एक भुजा का माप है, एक भुजा का माप है। और चूंकि हमें यहाँ पर क्या दिया गया था, लंबाई और चौड़ाई दिया गया था कमरे का, तो कमरा कुछ इस प्रकार से होगा, तो इसका जितना एरिया होगा और छोटे से वर्ग का जितना एरिया होगा, छोटे से वर्गाकार टाइल का जितना एरिया होगा, टोटल इस कमरे के एरिया में, कमरे के एरिया में एक छोटे से वर्गाकार टाइल के एरिया से भाग दे दे तो कुल कितनी टाइलें लगेंगी ये हमें पता चल जाएगा। तो यहाँ पर कमरे का क्षेत्रफल आप कैसे निकालेंगे, लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी कि लंबाई कितना था 1517 सेंटीमीटर और चौड़ाई कितना था 902 सेंटीमीटर, और बटे 41 गुणे 41 हो जाएगा, क्योंकि वर्ग का परिमाप क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर, तो इकतालीस गुणे इकतालीस मैंने कर दिया। अब 1517 को 41 से जब हम लोग काटेंगे तो ये कितनी बार में जाएगा, ये जाएगा आपका सैंतीस बार में, और 902 को जब 41 से काटेंगे तो ये कितनी बार में जाएगा, ये जाएगा आपका 22 बार में। तो सैंतीस गुणे बाईस जब करेंगे तो इसका मान जो आएगा, इसका मान आ जाएगा 814, यानी कि टोटल वर्गाकार टाइलों की संख्या कितनी हो जाएगी 814 हमारा बिल्कुल सटीक जवाब है। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया था, किसी कक्षा के विद्यार्थियों द्वारा पूर्णांक 600 में से प्राप्त किए गए कुल अंकों को नीचे दर्शाया गया है, आरेख यानी कि बार ग्राफ द्वारा निरूपित कीजिए। ठीक है, यानी कि देखिए 600 में से अमिता को 450 अंक मिला है, नमिता को 300, दीप्ति को 400, अजय को 350, अमर को 500 और नाजिया को 550। ठीक है, तो इसको आपको बार ग्राफ पर रिप्रेजेंट करना है। ठीक है, चलिए कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर मैं इस प्रकार से ले रहा हूँ और यहाँ पर इस प्रकार से ले रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पर मैं सौ सौ के डिफरेंस पर आपको सब दिखा रहा हूँ। सौ, ये दो सौ हो गया, ये तीन सौ हो गया, ये चार सौ हो गया, ये पाँच सौ हो गया और ये छः सौ हो गया। ठीक है, छः सौ तक हो गया। और पहला है कौन है, अमिता है।
पहला कौन है? अमिता है। अमिता का कितना नंबर है? साढ़े चार सौ है। तो देखिए यहाँ तक तो चार सौ था और साढ़े चार सौ यानी इसके बीच में, तो इस प्रकार से हम लोग दिखा सकते हैं। ये मान लीजिए ये अमिता का बार ग्राफ हो गया है, ठीक है। इसके नीचे आपको क्या लिखना है? अमिता, ठीक है, आप अमिता लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद से दूसरा है नमिता का। नमिता का कितना है? तीन सौ है। तो देखिए तीन सौ यहाँ पर है, तो यहाँ से तीन सौ आप खींचेंगे तो इस प्रकार से ये नमिता का बार ग्राफ हो जाएगा। इसके नीचे आप एन लिख सकते हैं या फिर नमिता लिख सकते हैं। अगला है दीप्ति का। दीप्ति का कितना है? चार सौ है। तो देखिए ये है चार सौ वाला बार यहाँ पर आएगा, देखिए चार सौ वाला यहाँ पर आएगा, तो यहाँ पर आप इस प्रकार से चार सौ किसका? दीप्ति का दिखा सकते हैं। उसके बाद से अजय का साढ़े तीन सौ है। देखिए तीन सौ ये है, चार सौ ये है, इसके बीच में आपको साढ़े तीन सौ यानी कि यहाँ पर दिखाना है, अजय का साढ़े तीन सौ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद से अमर का पाँच सौ है, तो देखिए पाँच सौ वाला यहाँ पर है, तो यहाँ पर ले जाके आप अमर का इस प्रकार से पाँच सौ दिखा सकते हैं। अंत में नाजिया का साढ़े पाँच सौ है, नाजिया का साढ़े पाँच सौ है, तो देखिए ये पाँच सौ का वैल्यू है, ये छः सौ का है, तो साढ़े पाँच सौ इसके बीच में ही होगा, यानी कि कुछ इस प्रकार से आप साढ़े पाँच सौ नाजिया का दिखा सकते हैं। ये हो गया पूरा बार ग्राफ, और आपको नीचे इनका नाम भी लिखना होगा कि ये किसका बार ग्राफ है, तो इस प्रकार से आप दिखा सकते हैं, ठीक है। और नीचे आप लिख दीजिएगा ऐसे शिक्षार्थी, ठीक है। और यहाँ पर जो बार ग्राफ है इस प्रत्येक बच्चे का अलग-अलग नाम लिख देना है, और यहाँ पर आपको लिखना होगा आ, कुल अंक, कुल प्राप्त अंक, ठीक है, कुल प्राप्त अंक आप यहाँ पर लिख देंगे, तो यहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा। तो ये पूरा आपका इस प्रकार से प्रश्न सॉल्व होगा। दोस्तों ये पेपर पूरा सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। साथ ही साथ पिछले वर्षों में डीएलएड प्रथम सेमेस्टर में पूछे गए प्रश्न पत्रों का complete paper solution subject wise देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।